ये एक चीज़ आज से ही खाना शुरू कर दीजिए। अगर आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो आपके शरीर से 500 से अधिक बीमारियां जड़ से ख़त्म हो जाएंगी। इसके अलावा जब आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो आपका खून भी साफ़ होगा, किडनी की भी बहुत अच्छे से सफाई होगी, पथरी की समस्या से आपको छुटकारा मिलेगा। और अगर शरीर में किसी तरह का इन्फेक्शन है या फिर अगर आप डायबिटीज़ या हाई कोलेस्ट्रॉल से परेशान हैं तो उससे भी आपको छुटकारा मिलेगा। इसके साथ साथ लगभग शरीर से 500 से अधिक बीमारियों से आपको छुटकारा मिलेगा। कौन सी है ये चीज़, किस तरीके से इस्तेमाल करनी है, चलिए जानते हैं आज की इस वीडियो में। वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Healthy Indian Kitchen में। आज आपके साथ शेयर कर रहे हैं एक ऐसे इंग्रेडिएंट के बारे में जानकारी जो कि आपके किचन में ही अवेलेबल है, लेकिन उसका इस्तेमाल आप सिर्फ और सिर्फ खाने में मसाले के रूप में करते हैं, यानी कि सिर्फ उसका इस्तेमाल एज अ गरम मसाला किया जाता है। और अगर आप इसका इस्तेमाल हमारे बताए तरीके से करते हैं तो ये आपको औषधि की तरह काम करेगा। हम बात कर रहे हैं बड़ी इलायची, जिसे काली इलायची, मोटी इलायची या Black cardamom भी कहा जाता है। इसके अलावा इसके नामों की और भी जो लिस्ट है वो आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसका इस्तेमाल जब आप करते हैं तो आपके शरीर को बहुत सारे फायदे मिलते हैं। सिर्फ खाने का स्वाद बढ़ाने के लिए इसका इस्तेमाल ना किया जाए, बल्कि औषधि के रूप में इसका इस्तेमाल किया जाए। इसी जानकारी को आप सब तक पहुंचाने के लिए आज के इस टॉपिक को मैंने चुना है। लेकिन इसके लिए सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि बड़ी इलायची में क्या-क्या पोषक तत्व पाए जाते हैं जो कि आपको फ़ायदा करते हैं। बड़ी इलायची के अंदर एंटीऑक्सीडेंट तत्व पाए जाते हैं। इसके अलावा इसमें फाइबर अच्छी मात्रा में होता है, इसमें विटामिन सी की मात्रा अच्छी होती है, इसमें पोटेशियम भी अच्छी मात्रा में पाया जाता है। इसके अलावा इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी तत्व भी होते हैं और ये आपके शरीर को हर तरह की सूजन और दर्द से आराम दिलाने में काफ़ी मदद करती है। एंटी डायबिटिक भी होती है, तो अगर आपको डायबिटीज़ की समस्या है तो उसे कंट्रोल करने में भी बड़ी इलायची आपको काफ़ी मदद करती है। चलिए अब एक एक करके हम समझते हैं कि किस किस बीमारी के लिए आप किस तरीके से इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको सिर दर्द की समस्या रहती है, माइग्रेन की दिक्कत है या सिर में भारीपन आप महसूस कर रहे हैं, तो ऐसे में बड़ी इलायची आपने लेनी है, इसके बीजों को निकाल लेना है और आपने ताज़े गुलाब की पंखुड़ियों के साथ पीस करके इसका लेप बनाकर तैयार करना है। इस लेप को जब आप माथे पर लगाएंगे तो इससे आपको माइग्रेन की समस्या में बहुत लाभ मिलता है। इसके अलावा आप चाहें तो इसकी जो दाने हैं इन्हें गहराई से सूंघ लेते हैं तो इससे भी माइग्रेन शांत होता है और सर दर्द में आपको काफ़ी आराम मिलता है। अगर आपको मुंह में छालों की समस्या हो गई है जो कि अक्सर पेट की गर्मी की वजह से होती है, यानी कि पित्त बढ़ जाने की वजह से, तो अगर आप बड़ी इलायची की चाय बनाकर पीते हैं या फिर इसको, इसके जो दाने हैं इन्हें निकाल कर पीस लें, पीस कर इनमें थोड़ी मात्रा में शहद मिला करके छालों पर लगाते हैं मुंह के, तो इससे मुंह के छाले बहुत जल्दी शांत होते हैं, यानी कि ठीक होते हैं। और साथ ही साथ अगर आप इसको आधी चम्मच की मात्रा में शहद के साथ मिक्स करके इसका पेस्ट बना करके खाते हैं तो इससे आपको जो है पित्त शांत करने में काफ़ी आसानी होती है और पेट की गर्मी शांत होती है, तो मुंह के छाले अपने आप बंद हो जाते हैं।
इसकी चाय बनाने का तरीका हम वीडियो के एंड में आपको बताएंगे। अगर आपको दांत में दर्द की दिक्कत है या दांत में कीड़ा लग गया है या फिर दांत से खून आता है किसी तरह का, या फिर आपको बहुत लंबे समय से मुंह से बदबू आने की समस्या है, तो ऐसे में भी आप बड़ी इलायची के दानों का और इसके छिलके का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके छिलके को कूट छेद करके अगर आप एक गिलास पानी के साथ उबाल लें और इस पानी से गरारे करते हैं तो इससे मुंह के जो बदबू है वो दूर हो जाती है। साथ में अगर दांत में किसी तरह का कीड़ा है या पायरिया की समस्या है तो वो भी दूर होती है। इसके अलावा अगर आपको दांत में बहुत तेज़ दर्द हो रहा है तो ऐसे में बड़ी इलायची के दाने लेकर के साथ में दो लौंग लेकर के आपने इनका पेस्ट सा बना लेना है और इसमें थोड़ी मात्रा में आप चाहें तो नमक भी मिक्स कर सकते हैं, सेंधा नमक, और इसे उस जगह पर लगाते हैं जहाँ दांत में दर्द है तो दर्द में आपको काफ़ी आराम मिलता है। अगर आपको सांस से संबंधित कोई समस्या है, साइनस का प्रॉब्लम है, दमा का प्रॉब्लम है, अस्थमा की दिक्कत है या फिर किसी तरह की कोई एलर्जी है, सर्दी खांसी जुकाम बहुत ज़्यादा होता है, तो ऐसे में भी आप बड़ी इलायची का सेवन कर सकते हैं। बड़ी इलायची का जो तेल होता है वो बहुत आसानी से आपको मार्केट में मिल जाता है और अगर आप कहेंगे तो बड़ी इलायची का तेल किस तरीके से बनाया जाता है उसके लिए भी एक प्रोसीजर हम आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। इसका इस्तेमाल अगर आप करते हैं तो इन सारी समस्याओं से आपको छुटकारा मिलता है। मात्र और मात्र चार से पाँच बूंदें इसका तेल आपने लेना है और इसमें थोड़ी मात्रा में मिश्री मिला लेनी है और इसका सेवन अगर आप करते हैं तो इन सारी समस्याओं से आपको छुटकारा मिलता है। अगर आपको गैस बहुत बनता है या फिर कब्जियत रहती है या फिर खाना खाने के बाद खट्टी डकारें आती हैं या फिर खाना खाने का मन नहीं करता, कई बार उल्टी उबकाई जैसा लगता है, तो ऐसे में पाचन से जुड़ी हुई जितनी भी समस्याएं हैं उन्हें ठीक करने के लिए आपने बड़ी इलायची के लगभग चार से पाँच दाने लेने हैं और इन्हें आपने दो ग्राम सौंफ के साथ अच्छे से चबा कर खाना है। खाना खाने से आधा घंटे पहले आपने इस काम को करना है। एक तो आपको भूख बहुत अच्छी लगेगी, दूसरा खाना अच्छे से पचेगा और तीसरा जब आप खाना खा लेंगे तो उसके बाद आपको खट्टी डकारें या पेट में भारीपन की समस्या बिल्कुल नहीं होगी। अगर आपको लीवर में किसी तरह का इन्फेक्शन है, सूजन की दिक्कत है या फैटी लीवर की दिक्कत है तो ऐसे में भी आप बड़ी इलायची का सेवन कर सकते हैं। बड़ी इलायची आपने लेनी है, यहाँ पर लगभग दो ग्राम इसका आपने चूर्ण लेना है और लगभग दो ग्राम ही चूर्ण आपने राई का लेना है। इन दोनों को आपस में मिक्स कीजिएगा और एक ग्राम एक दिन के अंदर आपने सेवन करना है। लगातार तीन से चार दिन अगर आप सेवन करते हैं इसका गुनगुने पानी के साथ में, या फिर आप चाहें तो एक ग्राम की मात्रा में इस पाउडर को आप शहद के साथ मिक्स करके भी ले सकते हैं। इससे आपको लीवर से संबंधित बीमारियों में काफ़ी लाभ मिलता है। अगर आपको किडनी से रिलेटेड कोई समस्या है, किडनी में इन्फेक्शन है, किडनी में पथरी की दिक्कत है, या फिर कई बार होता है कि किडनी में किसी तरह का इन्फेक्शन होने की वजह से हमें मूत्र की समस्या हो जाती है, या तो रुक रुक कर आता है या उसमें जलन होती है, तो ऐसे में आप पाँच बड़ी इलायची लेनी है आपने मोटी वाली और इनको आपने कूट लेना है छिलके के साथ। अब आपने लगभग ढाई सौ एम एल दूध लेना है और उसके साथ साथ आपने ढाई सौ ही एम एल पानी लेना है। इन दोनों चीज़ों को आपने गैस पर चढ़ाना है और उसके बाद ये जो कुटी हुई इलायची है इन्हें आपने उसके अंदर डाल देना है।
अब आपने अच्छे से पकाना है जब तक जब तक जो है वो 250 ml जो पानी आपने डाला है वो पूरी तरीके से समाप्त नहीं हो जाता। उसके बाद क्या होगा, 250 ml आपका दूध बचेगा। इसका सेवन लगातार तीन दिन तक अगर आप करते हैं रात को सोने से पहले, तो इससे पेशाब से जुड़ी हुई जो समस्याएं हैं वो दूर हो जाती हैं, आपको काफ़ी लाभ मिलता है। अगर आपको पथरी की समस्या है तो ऐसे में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो पथरी की समस्या के लिए आपने क्या करना है, आपको बड़ी इलायची लेनी है एक, साथ में आपने एक चम्मच मगज लेने हैं, जिन्हें खरबूजे के बीज भी कहा जाता है। तो मगज लेने हैं आपने एक चम्मच और साथ में आपने एक बड़ी इलायची लेनी है। दोनों को अच्छे से कूट लीजिएगा। उसके बाद दो गिलास पानी के साथ आपने इसको अच्छे से उबाल लेना है। जब ये पानी एक गिलास रह जाए तो आपने छान कर इसमें थोड़ी मात्रा में मिश्री मिला करके दिन में एक बार किसी भी समय आप पी लीजिएगा। सुबह खाली पेट ले सकते हैं तो और भी बढ़िया है, नहीं तो किसी भी समय दिन में ले सकते हैं। लगातार एक हफ्ते तक अगर आप ऐसा करते हैं तो इससे पथरी धीरे-धीरे करके टूट कर निकल जाती है और आपको काफ़ी लाभ मिलता है। चलिए अब बात करते हैं कि आपने इसकी चाय कैसे बनानी है। तो इसकी चाय बनाने के लिए आपने एक मोटी इलायची लेनी है और साथ में एक चम्मच आपको सौंफ चाहिए। इन दोनों चीज़ों को एक गिलास पानी के साथ आपने अच्छे से उबाल लेना है। जब ये पानी लगभग लगभग 30 एम एल या 40 एम एल रह जाए तो आपने इसे छान करके इसमें थोड़ी मात्रा में हल्का गुनगुना रहने पर या तो शहद मिला लें या फिर आप इसमें थोड़ी मात्रा में मिश्री पाउडर मिला सकते हैं। अगर इसका सेवन आप करते हैं तो आपको जोड़ों के दर्द में और शरीर के कई सारे इन्फेक्शंस को ठीक करने में काफ़ी मदद मिलती है। इसके अलावा अब बात करते हैं इसकी मात्रा के बारे में। तो अगर आप जो है इलायची का सेवन कर रहे हैं, इसके चूर्ण को ले रहे हैं, तो दो से तीन ग्राम की मात्रा में ही लेना है। इससे ज़्यादा मात्रा में इसको एक दिन में इस्तेमाल नहीं करना है, नहीं तो कई बार ये आपको डायरिया की दिक्कत कर देती है। अगर आज की ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो, वीडियो अच्छा लगा हो, तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, सभी के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि सभी को इसका फ़ायदा मिले। चलिए फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें और हंसते मुस्कुराते रहें। Stay healthy, stay happy, bye bye, नमस्कार।